नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा ग्रुप डी सीईटी की जो भर्ती की जा रही है उसका एग्जाम 21 और 22 अक्टूबर को होना है, जिसके एडमिट कार्ड जारी किए जा चुके हैं। लेकिन अब हरियाणा सरकार ने युवाओं के लिए एक और बड़ा धमाका कर दिया गया है। विस्तार से उस धमाके पर चर्चा करेंगे। उससे पहले साथियों, अगर आपने अभी तक अपना विश्वसनीय चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि बेहतरीन अपडेट जो आपके लिए ज़रूर रहता है वो आपको इस चैनल के ऊपर प्रोवाइड करवाया जाता है। तो चलिए साथियों, विस्तार से खबर देख लेते हैं। सबसे पहले कैंडिडेट को क्या-क्या दिशा निर्देश दिए गए हैं ये देख लीजिए। परीक्षार्थियों को परीक्षा केंद्र के अंदर अपने साथ एडमिट कार्ड, स्वयं सत्यापित दो रंगीन फोटो, जिसमें एक प्रवेश पत्र पर चिपकाया हुआ होगा और दूसरा फोटो परीक्षा कक्ष में हाल में उपस्थिति, यानी कि साथियों जो आपकी सिग्नेचर शीट आएगी वहाँ पर आपको चिपकाना होगा। परीक्षार्थी को एक प्रमाण पत्र यानी कि एक आईडी आपको लेके जानी है। इसके अलावा साथियों एक बात और ध्यान रख लीजिएगा, आपको दो एडमिट कार्ड लेके जाने हैं। दो एडमिट कार्ड इसलिए कि एक एडमिट कार्ड आपका एग्जाम सेंटर के ऊपर ही रख लिया जाएगा, दूसरा एडमिट कार्ड आपको वापस आने के लिए बस में पास के तौर पर दिखाना पड़ सकता है, इसलिए दूसरा एडमिट कार्ड भी आप अपने साथ लेके जाइएगा। इसके अलावा साथियों, जो परीक्षार्थी को परीक्षा समाप्त होने से पहले परीक्षा हॉल को नहीं छोड़ना है। जो मोबाइल फ़ोन, अंगूठी, चैन, कान की बाली, ये सब आभूषण अगर आपने पहले एचएसएससी का एग्ज़ाम दिया है तो इन शर्तों के बारे में आपको पता भी होगा। ये सभी शर्तें लगातार एचएसएससी अपनाती रही है। इसके अलावा साथियों, परिवहन विभाग की तरफ से ये देखिए, सरकार से पत्र मिल चुका है। ये जीएम डिपो हैं नवीन कुमार, जो हरियाणा रोडवेज के। तो साथियों इन्होंने कहा है कि महेंद्रगढ़ से विभिन्न परीक्षा केंद्रों के लिए निःशुल्क बस सेवा उपलब्ध रहेगी। महिला परीक्षार्थियों के लिए साथ एक व्यक्ति साथ ले जाने की अनुमति है। ये जानकारी कल ही साथियों, अगर आप हमारे WhatsApp चैनल और Telegram Channel पर जुड़े हुए हैं तो सबसे पहले ये जानकारी हमने शेयर की थी। आप किसी भी चैनल पर समय देख सकते हैं, हमारे बाद कॉपी करके साथियों और जगह भी आपने देखा होगा। लेकिन ये जानकारी लगातार जो हमारे पास अपडेट आता है वो आप तक, यानी कि जितनी हेल्प हो सकती है हम कोशिश करते हैं कि आपकी हेल्प की जाए। तो साथियों 20 और 23 अक्टूबर को भी बस सेवा फ्री रहेगी आपके एडमिट कार्ड को पास मानकर। ये जानकारी आप तक कल ही पहुंचा दी गई थी, इसलिए जो कैंडिडेट अभी तक WhatsApp चैनल या Telegram चैनल से नहीं जुड़ पाया है वो ज़रूर जुड़े, क्योंकि जो परिवहन विभाग का शेड्यूल है साथियों, शेड्यूल का धमाका आज या कल हो सकता है, आज भी हो सकता है साथियों। तो वो धमाका भी हम इन्हीं जो Telegram Channel और WhatsApp Channel के ऊपर ही आप तक जानकारी पहुंचाएंगे, इसलिए आप ज़रूर जुड़ें। महिलाओं के परीक्षा केंद्र गृह जिले में बनाए गए हैं, ये साथियों बात सही है। जो सिटी कोऑर्डिनेटर एनटीए की तरफ से लगाई गई है मधु कौशिक, उन्होंने बताया है कि महेंद्रगढ़ और नारनौल में इकतालीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, अस्सी हज़ार परीक्षार्थी परीक्षा देने आएंगे। अब साथियों एक तो ये देख लीजिए, दूर दराज परीक्षा परीक्षार्थियों को परीक्षा केंद्रों पर ले जाने और लाने की सुविधा के लिए निःशुल्क बस सेवा उपलब्ध कराई गई है। इसके लिए एक दो दिन में विभाग अपना टाइम टेबल व शेड्यूल जारी कर देगा। परीक्षार्थियों के लिए परीक्षा शुरू होने से एक घंटे पहले परीक्षा केंद्र के अंदर प्रवेश लेना अनिवार्य है। ये जानकारी साथियों आपको पता भी होगा। अब जो बड़ा धमाका किया है वो देख लीजिएगा, क्योंकि एचएसएससी की भर्तियों में यह पहली बार ऐसा देखने को मिला है। प्रदेश में जो तेरह हजार पाँच सौ कुछ पदों के ऊपर भर्ती होने जा रही है, इसी की साथियों जो नया अपडेट आया है वो देखिए। पूरे प्रदेश में सात सौ अट्ठानवे परीक्षा केंद्र बने हैं। परीक्षा केंद्रों के 200 मीटर के दायरे में कोई भी आवेदक अपना या कोई भी आवेदक या व्यक्ति अपने वाहन खड़े नहीं कर सकेगा। हरियाणा के मुख्य सचिव संजीव कौशल ने उपायुक्तों को आदेश दिए हैं कि शारीरिक रूप, रूप से असक्षम यानी कि दिव्यांग कैंडिडेट, दिव्यांग उम्मीदवारों द्वारा उपयोग की जाने वाली ट्राईसाइकिल या जो साथियों जो बाइक होती है तीन या चार पहियों वाली, तो उसका प्रयोग भी साथियों ये देखिए परिवहन के अन्य साधनों को परीक्षा केंद्रों, केंद्र के कमरों तक निर्बाध पहुंचाया जाए, यानी कि परीक्षा केंद्र के कमरों तक पहुंचाया जाएगा। उनकी ट्राईसाइकिल को साथियों या जो भी तिपहिया वाहन है उसे अंदर ले जाने की अनुमति है। बाकी साथियों आपको पता है एग्जाम सेंटर से 200 मीटर के दायरे में भी कोई परिवहन का साधन नहीं खड़ा किया जाता। लेकिन इस बार दिव्यांग अभ्यर्थियों को यह भी पता होगा कि गृह जिले में है साथियों, दिव्यांग कोई भी कैंडिडेट ऐसा नहीं है जिसे गृह जिले से बाहर यानी कि दूसरा जिला दिया गया हो। पहले दिव्यांग कैंडिडेटों को प्रेफरेंस दी है, उसके बाद महिलाओं को, और तीसरा नंबर साथियों मेल कैंडिडेट का रहा है। तो लगभग महिलाओं और दिव्यांग कैंडिडेटों को लगभग मिला है। कुछ महिलाएं हैं साथियों, कुछ परसेंट बहुत ही कम है जिनको अदर डिस्ट्रिक्ट मिला होगा। वैसे दिव्यांग ऐसा कोई कैंडिडेट नहीं है। तो ये बड़ी अपडेट है साथियों, एसएससी चेयरमैन भोपाल सिंह जी खदरी ने भी बताया है।
कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा ये परीक्षा आयोजित की करवाई जा रही है, इसलिए वे अपने मानक संचालन प्रक्रियाओं के अनुसार प्रश्न बैंक में रखेंगे। प्रश्न पत्र लाते हुए ले जाते समय पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी। प्रत्येक परीक्षा केंद्र में सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे व कंट्रोल रूम स्थापित किया जाएगा। तो साथियों, पूरी कड़ी नाकाबंदी हम कह सकते हैं या पूरा जो प्रोसेस है वो बहुत हार्ड कर दिया गया है। दिव्यांग कैंडिडेटों के लिए पहली बार ये बड़ा धमाका हरियाणा सरकार की तरफ से किया गया है। ऐसे ही और कोई अगर आपको अपडेट या कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।